Guys, B-TownHub channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड के मेगास्टार Salman Khan सर की आने वाली फिल्म kabhi eid kabhi diwali movie से जुड़ी कुछ लेटेस्ट अपडेट के बारे में। क्या इस फिल्म की स्टोरी रहेगी ये सभी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। और इस फिल्म के अंदर कौन से स्टार कास्ट है और कौन से डायरेक्टर इस फिल्म को डायरेक्ट करने वाले हैं ये भी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आप इस वीडियो को जरा भी स्किप मत करना और अगर आप हमारी चैनल में पहली बार आए तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर करना मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों बिना देर करते वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Salman Khan अपने फैंस के लिए बैक टू बैक कई सारी फिल्में लेके आने वाले हैं। उनमें से सबसे पहले उनकी फिल्म आने वाली है, उस फिल्म का नाम है radhe, जो कि वांटेड का पार्ट टू है और उस फिल्म के अंदर हमें दिशा पटानी देखने को मिलेगी। उस फिल्म की शूटिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है। वो, वो एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिस फिल्म को डायरेक्शन दिया है प्रभु देवा ने। उसके अलावा दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं उस फिल्म का नाम है kabhi eid kabhi diwali। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म के अंदर पहली बार हमें Salman Khan Pooja Hegde के साथ रोमांस करते नजर आएंगे और इस फिल्म के अंदर हमें Salman Khan एक हिंदू और एक मुस्लिम का रोल करते नजर आएंगे। दोस्तों Salman Khan की फिल्म kabhi eid kabhi diwali फिल्म में हमें हिंदू मुस्लिम एकता को दिखाया जाएगा। इस समय जिस तरह से देश में ध्रुवीकरण और नकारात्मक का माहौल है, ऐसे में Salman Khan अपनी फिल्म के द्वारा शांति का संदेश देंगे। kabhi eid kabhi diwali स्क्रीन पर धर्मपुत्र और धूल का फूल जैसी फिल्मों के अनुभव को फिर से दोहराया जाएगा बड़ी स्क्रीन पर। और दोस्तों आपको बता दूं तो kabhi eid kabhi diwali फिल्म की स्टोरी Salman Khan की खुद की फैमिली पर जुड़ी है, क्योंकि उनके पिता मुस्लिम है और माँ हिंदू। कुछ इस तरह की हिंदू मुस्लिम की स्टोरी इस फिल्म में दिखाई जाएगी, जैसे में हमें टाइटल देख के ही पता चलता है kabhi eid kabhi diwali। दोस्तों kabhi eid kabhi diwali फिल्म को डायरेक्शन दे रहे हैं Farhad Samji और ये फिल्म की रिलीज डेट भी सामने आ गई है। ये फिल्म 13 मई 2021 को रिलीज होने वाली है और फर-, साजिद नडियादवाला इस फिल्म की स्टोरी लिख रहे हैं। और दोस्तों बजट की बात करें तो इस फिल्म का बजट है 100 करोड़ और इस फिल्म के अंदर हमें Salman Khan और Pooja Hegde पहली बार रोमांस करते नजर आएंगे। तो दोस्तों आप इस फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताना। वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।